स्वागत है आप सभी का मेरे इस channel the divine power double one double one में। तो दोस्तों हाजिर हूँ आज एक नए टॉपिक के साथ। तो आज हम बात करने वाले हैं कि ये ईयर ख़त्म होने वाला है 2023 का एंड होने वाला है। तो हम आज ये देखेंगे कि आने वाले साल तक आपके पर्सन क्या आपके लिए कोई एक्शन लेंगे, ठीक है। आज हम ये चेक करने वाले हैं। रीडिंग जर्नल है थी था पर आपने ध्यान नहीं करना है। वीडियो के साथ एंड तक बने रहने के लिए आपने प्लेबैक स्पीड को थोड़ा सा बढ़ा लेना है, ओपन माइंडेड होकर देखना है, जेंडर स्पेसिफिक नहीं है, इसको कोई भी देख सकता है। आपको ज़्यादा पता है कि आपका पार्टनर मेल है फीमेल है, राइट। तो आप अगर मेरे से रीडिंग चाहते हो तो आप मुझे Instagram पर फॉलो कर सकते हो, वहाँ पे जाकर आप डीएम कर सकते हो। जो रीडिंग्स होती हैं वो पेड होती हैं, फ्री नहीं होती हैं। तो चलें स्टार्ट करते हैं। लीजिए अपने पर्सन का नाम अपने नाम के साथ तीन बार एंड then आपने फिर क्या करना है, उनकी पिक्चर्स को देखना है, पॉजिटिव होकर ये रीडिंग देखनी है एंड बार बार उनका नाम अपने मन ही मन में दोहराना है। तो देखते हैं यूनिवर्स हमें क्या बताते हैं। हम्म, चले आज हम ये कार्ड्स लेते हैं, ठीक है जी। लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशन है आप लोगों का, तो हो सकता है ये सबके साथ रेजोनेट नहीं करे। हो सकता है कि आप दोनों में काफ़ी दूरी आ चुकी है, वर्ल्ड कार्ड आया है। प्रेयर कर लीजिए जिस भी भगवान में आप विश्वास करते हो। तो हम देखेंगे कि यूनिवर्स हमें क्या बताते हैं कि आने वाला 2024 आपके लिए क्या लेके आ रहा है, या टू थाउजेंड ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का जैसे एंड है तो दिसंबर तक आपकी पर्सन की सिचुएशन कैसे रहने वाली है, राइट। वर्ल्ड कार्ड फिर से आया है, तो यूनिवर्स दीजिए कार्ड्स और बताइए मेरे व्यूअर्स इस समय जो ये वीडियो देख रहे हैं एंड जिस भी पर्सन के बारे में सोचते हुए ये रीडिंग देखने वाले हैं, उनके पर्सन का नेक्स्ट एक्शन मेरे व्यूअर्स को लेकर क्या होगा। न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं आपके साथ, nine of pentacle, okay. New beginning करना चाहते हैं, सोच रहे हैं, कुछ डिसीजन तो ले रहे हैं, नेक्स्ट एक्शन भी आ, लेने के बारे में सोच रहे हैं। तो मैं कार्ड्स निकालने वाली हूँ और देखते हैं कि कौन सा कार्ड आया है। फोर ऑफ कप्स, ओके। काफ़ी इग्नोर किया गया है आपको इस रिलेशन में, दूसरों को प्रेफरेंस दी गई है और आपको इग्नोर किया गया है, आपके प्यार को इग्नोर किया गया है। लेकिन यहाँ पे मेरे को ऐसी फीलिंग आ रही है कि आपके पर्सन सोसाइटी कॉन्शियस बहुत बहुत दिखाई दे रहे हैं। मे बी ये बिजनेसमैन हो सकते हैं, या आपसे एज में बड़े हो सकते हैं, या आप इनसे एज में बड़े हो सकते हो, या एज में छोटे हो सकते हैं। इन एंड आउट बहुत हुआ है इस रिलेशन में।
एक होता ना जिसमें एक मेच्योरिटी लेवल मैं यहाँ पे कम ही देख पा रही हूँ अगर वो आपसे उम्र में छोटे हैं। ओके जी, किंग ऑफ पेंटिकल, यस, हो सकता है कि ये बिजनेसमैन हो, काफ़ी अच्छा खासा स्टेबल फाइनेंस अगर मैं देखूँ तो फाइनेंशियली ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। Two of pentacle, eight of wands and the emperor, दो किंग आए हैं तो थर्ड पार्टी सिचुएशन यहाँ पे मुझे दिखाई दे रही है। काफ़ी ईगो, काफ़ी स्टबर्न नेचर के आपके पर्सन हो सकते हैं। डेथ कार्ड आया है, ट्रांसफॉर्मेशन होने वाली है या इनके अंदर चेंजेस आ रहे हैं जिसके बारे में इनको पता नहीं चल रहा है। काफ़ी कंफ्यूजन रहती है। आप तो लॉ ऑफ अट्रैक्शन के बारे में जानते हो, आप तो टैरो रीडिंग सीखते हो, लेकिन इनको समझ नहीं आ रही है कि यार मैं अगर उससे दूर गया हूँ तो मैं फिर पीछे मुड़ के क्यों देख रहा हूँ, मैं उसकी तरफ क्यों जाना चाहता हूँ, मैं क्यों उसको अपनी लाइफ में वापस लेके आना चाहता हूँ, क्यों उसके साथ एक न्यू बिगनिंग करना चाहता हूँ। लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशन है, थ्री ऑफ वैंड्स आया है, एस ऑफ पेंटिकल, यस काफ़ी स्ट्रॉन्ग पोजीशन पे हैं ये आपके पर्सन। थ्री ऑफ पेंटिकल तीन नंबर दो बार आया है, two of pentacle three and two number, two of wands आया है, थ्री एंड टू नंबर दो बार आया है, तो ये दोनों नंबर आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो सकते हैं। फोर नंबर भी दो बार आया है, ठीक है। ये कुछ नंबर्स हैं और इन नंबर्स का ना मीनिंग होता है, या तो आपकी ये डेट ऑफ बर्थ बताते हैं या आपके पर्सन की डेट ऑफ बर्थ हो सकती है, या फोर नंबर या टू नंबर थ्री नंबर हो सकता है कि ईयर बता रहे हों कि आपको इतना साल हो गया है या इतने साल हो गए हैं इस रिलेशन में, या इतना टाइम पीरियड हो गया है कि आप दोनों अलग हो। सिक्स ऑफ वैंड्स आया है, six of sword, six number भी आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो सकता है। किंग ऑफ सोर्ड, तीन किंग आए हैं आज यहाँ पे, तो काफ़ी स्टबर्न नेचर के हो सकते हैं। थ्री ऑफ सोर्ड आया है, तो यस डेफिनेटली इस समय आप दोनों ही, मैं आपका अकेले का नहीं बोलूँगी, मेरे को यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन भी इस समय काफ़ी पेन में है। यस नो रीडिंग भी करेंगे। एम द एम्प्रर्स आया है, एम्प्रर एंड एम्प्रस, क्या कपल कार्ड आया है, तो यस डेफिनेटली आपके पर्सन आपकी तरफ एक एक्शन लेने वाले हैं। ओके, तो हो सकता है कि the emperor and the empress, हो सकता है कि आप मैरिड हो और अपने हस्बैंड या वाइफ के लिए ये रीडिंग देख रहे हो। ओके चलें जी, क्योंकि मुझे कपल हमेशा साथ रखना ही अच्छा लगता है। बॉटम ऑफ द डेक देख लेते हैं। वाह, टू ऑफ कप्स, डेफिनेटली आपके पर्सन आ रहे हैं जी। वाह, तो भाई प्यार तो बहुत है आप दोनों के बीच में, जो मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। आपके पर्सन, अरे कैमरा ही मदहोश हो गया। <laughs> आपके पर्सन आपसे प्यार बहुत करते हैं और बहुत जल्दी आपको अप्रोच करने वाले हैं एंड जो आपकी आ, दोनों के बीच में जो दूरी थी उस दूरी को ख़त्म करने वाले हैं। I hope आपको कार्ड्स विजिबल हैं। वेट में एक बार चेक कर लूँ तो फिर हम करते हैं बात।
वेट गाइस एक मिनट। ओके जी, चलें। तो अब हम बात डील कर रहे हो वो हो सकते हैं Cancer, Pisces, Taurus, Virgo, Capricorn, Aries, Leo, Sagittarius, Libra, Gemini, Aquarius.
जिनसे आप करते हैं।
ठीक है जी, तो जैसे स्टार्टिंग का कार्ड ही ज़ीरो से स्टार्ट होने वाला है, फुल कार्ड आया है, तो यस डेफिनेटली आपके पर्सन फिर से एक न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं, ज़ीरो से सब कुछ स्टार्ट करना चाहते हैं। बहुत कुछ सोच के रखा है उन्होंने। साल के एंड तक मेरे को ऐसा लग रहा है कि दिसंबर तक आपके पर्सन आपको अप्रोच कर ही लेंगे। आई होप आपको कार्ड्स विजिबल हैं। ओके ओके जी, चलें अब हम बात करते हैं। तो पहले मैं आपको बता दूं कि जो आपके पर्सन आपको इग्नोर कर रहे थे ना, फोर ऑफ कप्स आया है, अब ये चीज़ें बंद होने वाली हैं। उनका ये जेस्चर अभी बंद होने वाला है। जो इमेच्योर बिहेवियर आपको दिखता था कि अपनी मर्ज़ी से आना, अपनी मर्ज़ी से चले जाना, ये सब बंद होने वाला है। आपके पर्सन आपकी तरफ एक्शन लेने के बारे में सोच रहे हैं। हो सकता है कि अगर आप ब्लॉक हो तो आपको अनब्लॉक करें, मतलब छोटे-छोटे जेस्चर आपको उनके देखने को मिलेंगे, आपको अनब्लॉक कर सकते हैं, सिंपल हाई भेज सकते हैं कि देखूं कि सामने वाली या आपका रिएक्शन उनके आ, उनके लिए क्या होगा, या अभी आप किस मूड में चल रहे हो। अगर वो आपको अप्रोच करते हैं, कहीं ये तो नहीं होगा कि आप उनको भगा दोगे। ऐसी सिचुएशन मुझे, ऐसे सोचते हुए मुझे आपके पर्सन दिखाई दे रहे हैं। छोटे-छोटे जेस्चर्स आपको देखने को मिलेंगे कि आप क्या रिएक्ट करते हो, उस पर एक्शन वो लेंगे। ठीक है, इसका मतलब ये नहीं कि उन्होंने आपको अनब्लॉक किया है और साथ ही आपने बड़े लंबे लंबे मैसेज करने स्टार्ट कर दिए हैं। नो, अगर वो आपको अनब्लॉक करते हैं तो आपने अ, सब्र, सब्र से काम लेना है। एंड अगर वो अनब्लॉक करते हैं तो देखो वो आपको क्या मैसेज करते हैं। आपने पहले मैसेज नहीं करना है, जस्ट अगर आप अनब्लॉक हो गए हो तो इसकी खुशी मनानी है सिर्फ आपको।
ओके।
आपने वेट करना है और देखना है कि आपके पर्सन आपको अ, देखो अगर उन्होंने अनब्लॉक करा है तो इसका मतलब ये है ना वो आपसे बात करना चाहते हैं, तो इसलिए आपने पहल नहीं करनी है। अगर अनब्लॉक किया है, वेट कीजिए, देखिए वो आपको कौन सा मैसेज करते हैं या क्या मैसेज करते हैं।
इस सिचुएशन है फिर
ठीक है, को बहुत प्यार से, बहुत समझदारी से हैंडल करना है, क्योंकि नहीं तो अगर आप जस्ट वैसे ही उनको एक्सेप्ट कर लेते हो कि यार मैं इसलिए गया था या गई थी, ये प्रॉब्लम हुई थी तो मैं फिर से वापस आया हूँ, ये ना हो कि वो हील होकर फिर से वापस चले जाएं और आप फिर से थ्री ऑफ स्वॉर्ड की सिचुएशन में आ जाएं, फिर पेन में आ जाएं। तो आपको बहुत संभल के उनके एक्शंस को देखना है, देन फिर आपने रिएक्ट करना है। ओके, आपसे बात करने की कोशिश करेंगे, मे बी कुछ क्लैरिटी देने के लिए आपको अनब्लॉक करेंगे कि मैंने इसलिए ब्लॉक करा था, ये सिचुएशन थी, ये हुआ था, फलाना ढिमकाना, आपको ऐसे एक्सक्यूजेज आपके पर्सन आपको दे सकते हैं कि मैं क्यों लाइफ से गया था, अचानक से मुझे जाना पड़ गया, अचानक से मुझे डिसीजन लेना पड़ गया। तो वो चीज़ मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है। प्यार बहुत है, आपसे बात भी करना चाहते हैं, आपकी तरफ अट्रैक्शन भी बहुत है, आपको मिस करते हुए बहुत दिखाई दे रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं उनके मन में कुछ तो बात ऐसी है जो वो आपके साथ डिस्कस करना चाहते हैं।
आपके पर्सन
आपको लेकर पैशनेट बहुत हैं, क्योंकि यहाँ पे भी फायर है, यहाँ पे भी फायर है, यहाँ पे भी फायर है विद विक्ट्री। वो आपके आप पर विक्ट्री हासिल करना चाहते हैं।
प्यार बहुत ज़्यादा करते हैं, कोई छोटा जेस्चर लेके आएंगे, हो सकता है कि आप फाइनेंशियली इतने स्टेबल नहीं हो तो वो आपको एक छोटा ऑफर दे सकते हैं कि मुझे पता चला है कि तुम्हें इस समय कुछ ज़रूरत है तो मैं इसलिए तुम्हारी हेल्प करने के लिए आया हूँ। रेडी हैं, बिल्कुल रेडी हैं, तैयारी कर ली है। थ्री ऑफ वैंड्स आया है, थर्ड पार्टी सिचुएशन तो है ही, थर्ड पार्टी मुझे यहाँ पे आ, लग रही है, कोई फीमेल एनर्जी भी दिखाई दे रही है, देन यहाँ पे कोई मेल भी आ, दिखाई दे रहा है जो कि आपको चाहता है, जो कि आपको पसंद करता है और वो नहीं चाहता है कि आप दोनों मिलो। तो उसकी क्लैरिटी में भी आपके पर्सन उसके बारे में बात करना चाहते हैं। यहाँ पे मेरे को ऐसा भी लग रहा है कि आपके पर्सन को आपसे एक्सपेक्टेशंस बहुत है कि आप उनकी बात को सुनोगे, उनकी सिचुएशन को समझोगे एंड और ये भी वो मान रहे हैं कि यस आपको ही समझना होगा कि यार मेरी इस अच्छा इसकी ये सिचुएशन थी, अच्छा ये यहाँ फंस गया था, अच्छा इसके साथ ऐसा हो रहा था इसीलिए गया था, चल बाबू आ जा। मतलब ये ये वो अपने माइंड में सोच रहे हैं कि यस, क्योंकि उनको पता है कि आप उनसे आज भी प्यार करते हो, उनकी वेट कर रहे हो, क्योंकि आपने उनको कहीं ना कहीं कुछ ऐसे जेस्चर्स दिए हैं जिनसे उनको ऐसे लग रहा है कि यस ये मुझे आज भी प्यार करती है या करता है, तो इसीलिए आपसे एक्सपेक्टेशंस बहुत हैं इनको। आपके पर्सन आपसे प्यार बहुत करते हैं और आपके साथ ही फ्यूचर देखते हैं और इस इच्छा को पूरा करने के लिए कि हम दोनों साथ रहे, वो इस बारी डिसीजन लेने वाले हैं एंड विक्ट्री हासिल करने वाले हैं। आपके पर्सन को आ, ऐसा लगता है कि यस हम दोनों मेरी खुशी तो उसके साथ है, कपल कार्ड आया है तो ये तो होगा ही, टू ऑफ कप्स आया है तो यस डेफिनेटली आपके पर्सन आपके साथ ही अपना फ्यूचर देखते हैं, आपसे दूर नहीं रह पा रहे हैं, आपके साथ वो ढेर सारी खुशियाँ इंजॉय करना चाहते हैं। और मेरे को ऐसा भी लग रहा है कि 2024 आप दोनों के लिए ढेर सारी खुशियाँ लेकर आ रहा है। दूर वो भी नहीं रह पा रहे हैं और आप भी नहीं रह पा रहे हो। इन एंड आउट सिचुएशन जो पहले चलती थी अब वो नहीं होगी। स्टेबिलिटी मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है कि आपके पर्सन आपको एक स्टेबल कमिटमेंट देंगे, स्टैंड लेंगे जो पहले वो आपके लिए नहीं ले पा रहे थे। ओके, हो सकता है कि किसी सिचुएशन के कारण उन्होंने आपको छोड़ा हो, अगर वो मैरिड है, ये सबके साथ रेजोनेट नहीं करेगा। ओके, अगर वो मैरिड है फिर भी वो अब आपको कमिटमेंट देने के लिए मैं इसके बिना नहीं रह पा रहा हूँ, क्योंकि हो सकता है कि आपके पर्सन का जो पार्टनर है वो कार्मिक हो, कार्मिक के साथ जब तक वो अपना कर्मा क्लियर नहीं करेंगे वो आपको अप्रोच करेंगे, लेकिन एक एक होता है ना सॉलिड कमिटमेंट देना, तो वो हो सकता है कि इसके लिए उनको कोर्ट केस करना पड़े या डिवोर्स के पेपर साइन करने पड़े, मतलब ऐसा भी कुछ मुझे सीन यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अगर ये मैरिड भी है ना तो ये एक ऐसी ऑफर के साथ आपके पास आएंगे कि किसी को हार्म ना हो, ना थर्ड पार्टी को पेन हो ना आपको पेन हो, वो आपको भी रखना चाहते हैं और थर्ड पार्टी के साथ भी रहना चाहते हैं। रिस्पेक्ट के साथ वो इस बार अपना डिसीजन लेंगे, सॉलिड कमिटमेंट के साथ आएंगे आपके पास और आपको एक सॉलिड कमिटमेंट ही देंगे, क्योंकि अब वो बिल्कुल क्लियर हैं कि वो आपके लिए सीरियस हैं और आपसे प्यार भी उनका बहुत ज़्यादा है, प्यार जो बढ़ता जा रहा है। टू ऑफ कप्स आया है बॉटम ऑफ द डेक, तो प्यार आपसे वो बहुत करते हैं।
कुछ क्लैरिटी भी इनको मिली है कि यार अगर मैं इससे प्यार करता हूँ या करती हूँ, मेरी खुशी इसके साथ है, तो मैं इससे दूर क्यों रहूँ, मैं क्यों इसके बिना जीऊँ, क्यों मैं अंदर घुट घुट के मरूँ। मतलब इन ची-, इन सवालों को, क्योंकि अभी आपके पर्सन, अगर आप पेन में हो ना तो आपके पर्सन भी इस सिचुएशन को फेस करते हुए नज़र आ रहे हैं। थ्री ऑफ स्वॉर्ड आया है, ठीक है, बहुत उलझन है, लेकिन अब उनको कुछ क्लैरिटी मिली है क्योंकि पहला कार्ड ही फुल कार्ड आया है एंड डेथ कार्ड आया है, तो उनके अंदर ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है, कुछ क्लैरिटी हुई है, विक्ट्री हासिल करना चाहते हैं और सोच रहे हैं कि जीना है तो मुझे इसी के साथ जीना है, मैं स्टेप लूँगा, मैं चाहे मुझे इसके लिए घर वालों से लड़ाई करनी पड़े, लेकिन मैं अब घुट घुट कर नहीं जीऊँगा, उसके बिना बिल्कुल भी नहीं जीऊँगा। तो आपके पर्सन आपके लिए स्टेप लेने वाले हैं। थर्ड सिचुएशन क्या है उसको आप ये फेस करने के लिए पूरी तरह से रेडी हैं। अगर ये इनका पार्टनर भी है तो उसको भी खुश रखना चाहेंगे और आपको भी खुश रखने के बारे में। जैसे ये बंदी, आ, सारा सामान इसका पैक करके रेडी हो गई है, तो आपके पर्सन ने भी तैयारी कर ली है, रेडी है इस शिप पे बैठने के, आ, रेडी हैं इस शिप पे बैठने के लिए और आपकी तरफ आने के लिए। जो सिचुएशन इनकी, आ, पहले कंफ्यूजन चल रही थी, अब इन्होंने कंफ्यूजन क्लियर कर ली है कि यार मुझे उसके साथ ही रहना है। तो अब हम कर लेते हैं yes no reading sexual deck से। तो आज हम, मेरे को किसी ने कहा था कि दी थैंक यू सो मच आपने, आ, यस नो रीडिंग करी, तो आप हर रीडिंग में कोशिश किया करें कि कर लिया करें यस नो रीडिंग, इससे हमारे थोड़े क्वेश्चंस जो हम पूछना चाहते हैं तो वो क्लियर हो जाते हैं। तो लीजिए हाजिर हूँ, कार्ड्स बहुत कुछ बताना चाहते हैं। तो हम पहले ये चेक करेंगे कि यूनिवर्स <coughs> सॉरी कि यूनिवर्स ये बताइए कि मेरे व्यूवर्स जो इस समय ये वीडियो देख रहे हैं, क्या इस दिसंबर तक उनको उनके पर्सन का कॉल आ सकता है, मैसेज आ सकता है? <coughs> वेट गाइस, तो यूनिवर्स बताइए कि मेरे व्यूवर्स को ये साल के एंड तक उनके पर्सन का कॉल मैसेज आ सकता है। एक कार्ड दीजिए, अरे वन कार्ड ओनली यूनिवर्स, मैं card the world card, yes starting में वर्ल्ड कार्ड आया था, यस डेफिनेटली आपके पर्सन का कॉल मैसेज आपको, यस डेफिनेटली आपके पर्सन का कॉल मैसेज आपको आ सकता है। ये क्या हो रहा है, ये आप क्या कर रहे हो? <laughs> ओके, तो चलिए अब देख लेते हैं कि यूनिवर्स दीजिए कार्ड और बताइए कि 2024 में मेरे जो ब्यूटीफुल से व्यूवर्स हैं इनका रिकन्सिलेशन होगा, क्या वो इनके साथ शादी करेंगे? अगर वापस आ रहे हैं तो सॉलिड कमिटमेंट देंगे? एक कार्ड दीजिए यूनिवर्स और बताइए।
Wow, ace of sword, definitely yes, yes, big yes, yes, वो आपको सॉलिड कमिटमेंट देंगे। तो यूनिवर्स वो कब तक आएँगे, एक कार्ड दे दीजिए और बताइए कि वो कब तक आएँगे। भाई रेडी हो जाओ, नेगेटिव मत सोचो। अब आपने ना अफर्मेशन पता क्या बोलनी है कि यस मेरी शादी मेरे पर्सन के साथ नेक्स्ट ईयर फिक्स हो गई है 24 में, कोई डेट आप रख लो तो आप बोल सकते हो। इस अफर्मेशन को आपने बार बार बोलना है, जितना ज़्यादा आप बोलोगे उतनी ये ज़्यादा आपके अंदर पॉजिटिविटी लाएगी और पॉजिटिव चीज़ों को आपकी तरफ अट्रैक्ट करेगी। तो अब हम आंसर देखेंगे कि ये कब तक आपकी तरफ आएंगे। द मैजिशियन, ओके, तो इसको हम कंफर्म कर लेते हैं। मैजिशियन कार्ड क्यों आया है यूनिवर्स? कोई चमत्कार ही होने वाला है। मैजिशियन कार्ड बताता है वन मंथ के अंदर, हो सकता है फर्स्ट जैन को, या हो सकता है हैप्पी न्यू ईयर के बहाने आपके पर्सन आपको पूछें कि चलो I am ready, ready हो, चलो चलो शादी कर लेते हैं। तो अब हम इसको, मैंने कंफर्मेशन मांगी थी तो देख लेते हैं कि क्या आता है। वाह, so beautiful, ace of pentacle, one number यहाँ भी आया है, वन नंबर यहाँ भी आया है, एस ऑफ पेंटिकल यहाँ भी आया है। तो यस डेफिनेटली हो सकता है कि वन मंथ के अंदर आपके पर्सन, पहले तो दिसंबर में आपको हो सकता है कि अनब्लॉक करें, आपसे बात करें, देन फिर आपको सॉलिड कमिटमेंट देने के लिए आपको राज़ी कर लें, आपसे एक्सपेक्टेशंस भी रखें, लेकिन आपको भी उनसे एक्सपेक्टेशन रखनी है कि भाई आए हो तो फाइनल करके जाओ, ऐसे बीच में लटका के नहीं जाओ। तो आपको खुल के उनसे बात करनी होगी इसके रिगार्डिंग। ये नहीं कि वो आए हैं और आप उनकी सुनते जा रहे हो, मानते जा रहे हो और फिर आप इस सिचुएशन में जा रहे हो। नो, इस बार आपने इस सिचुएशन में नहीं जाना है। वैसे तो आपके पर्सन में काफ़ी ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है, तो आपको क्लियर कट उनसे बात करनी है। वन नंबर आया है वन वन वन, हो सकता है कि आपको ट्रिपल वन नंबर बहुत दिखता हो, एंड हो सकता है कि किसी का, अ, लाइफ पाथ नंबर, अ, डबल वन हो सकता है, ठीक है, या किसी का बर्थडे हो सकता है इलेवेंथ को, कुछ भी मैच करे। वन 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 आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। अ, the wheel of fortune, wow, yes, समय का पहिया घूमने वाला है। सारे कार्ड पॉजिटिव आए हैं, यहाँ टू ऑफ कप्स आया है, यहाँ पे द व्हील आया है। ओके ओके, आ, आपके पर्सन आपको कहीं डेट पे लेके जाना चाहते हैं। थ्री नंबर आया है तो, आ, third party situation my dear beautiful viewers आप दोनों के बीच में है, तो उसको क्लियर करके आपके पर्सन आपके पास आएंगे। कुछ रोमांटिक भी सोच रहे हैं आपको लेकर, मे बी आपको हग करना चाहते हैं, किस करना चाहते हैं, आपको अपने साथ नेक्ड देखना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि आप दोनों नेक्ड हों और एक साथ सोएं, मतलब ऐसे भी कुछ वो ड्रीम देखते हुए, डे ड्रीमिंग करते हुए दिख रहे हैं। यस, वो आपको लेकर काफ़ी मेस्मराइज्ड हैं एंड आपके साथ हनीमून की भी तैयारी करते हुए मुझे आपके पर्सन दिख रहे हैं। तो I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो कर दीजिएगा सुपर डुपर लाइक एंड इस एनर्जी को आपने क्लेम करना है। अफर्मेशन को दिन में सौ बार बोलिए, हज़ार बार बोलिए, जितना आप बोलोगे उतनी जल्दी आप उसको मैनिफेस्ट कर पाओगे, क्योंकि द मैजिशियन कार्ड आया है। कोई मैनिफेस्टेशन आप रेड तारा माँ का चैंटिंग भी कर सकते हो, मैंने उसके ऊपर भी वीडियो डाल रखी है, आप उसको कर सकते हो ट्वेंटी वन डेज़ तक। देन फिर आपने उसको लेट गो कर देना है। तो कोई ना कोई तो चमत्कार होने वाला है, आपका लव, आपके प्यार आपकी लाइफ में वापस आने वाले हैं एक सॉलिड कमिटमेंट के साथ। तो आपने इसको क्लेम करते हुए वीडियो को लाइक करना है। चैनल पे पहली बार आए हो तो आपने इस चैनल को सब्सक्राइब करके बनना है मेरी इस प्यारी सी सोल फैमिली। बेल बटन को आपने प्रेस करना है ताकि आपको सबसे पहले मेरी वीडियो मिल जाए, टाइम पे आपको पता चल जाए कि मैंने वीडियो अपलोड इतना ही।
आज के लिए
तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तो अपना ख्याल रखिएगा, खुश रहिएगा एंड पॉजिटिव रहिएगा। रीडिंग पॉजिटिव आई है तो आज आपने सारा दिन पॉजिटिव रहना है और जो अफर्मेशन मैंने आपको बताई है उसको बार बार बोलना है। चाहे तो आप उसको 21 टाइम्स रेड पेन के साथ लिख सकते हो एंड 21 वन टाइम आप उसकी चैंटिंग कर सकते हो, तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो ख्याल रखिएगा अपना, बहुत सारे प्यार के साथ। Bye, take care, love you all, bye.